के साथ और करीबन तीन साल तक मेंने मर्योट गूर्ट के साथ काम किया फिर सेम साउथ केंज जिंंंटन लंडन में मैंने डॉयल कल Ik الذphones होटेल गूर्ट के साथ करीबन व्ह दाई साल काम किया मैंने मैंने हॉस्पिटअइटि इंडिया में भी लीला ग्रूप और मैरेट ग्रूप के साथ मैंने बहुत सारे टाइम काम किया है तो यह मेरा बेजिक है कि हॉस्पिटालिटी इंडास्ट्री मेरा बेग्राउंड है मेरा जो study है, मैंने जो study किया है, वो भी hospitality industry में ही सही किया है, मेरा जो main passion है, वो kitchen department है, basically I am a chef, मैंने actually सारे five star group में, सारे department में काम किया, बट मेरा शुरू से kitchen जो है, management है, फिर chef है, cooking है, वो मेरा passion रहा है, फिर मैंने काफी international experience लेने के बाद, hospitality industry में काम करने के बाद, इंडिया में आके मैंने खुद का एक cafe खोलने का plan बनाया, और मैंने unique brew cafe, गुजरात में, सूरत के नजदिक, नवसारी एक city है, वो नवसारी city में unique brew cafe मैंने launch किया था, side 2012 में मैंने launch किया था, उसके बाद, first outlet मैंने जो unique brew का open किया, वो नवसारी गुजरात का है, सूरत के नजदिक में है, उसमें मैंने international cuisine, Indian cuisine और जो local market है, उसके हिसाब से, सारे cuisine को combine किया, और एक अलग taste देने के लिए, अलग recipes डवलप किया, अलग menu line डवलप किया, और unique brew cafe का, जो menu था, जो combine international cuisine, American diner से लेके, थोड़ा continental, Indian, जो मैंने touch up दिया था menu को, वो local market में मेरी recipes, product सबको बहुत ही पसंद आये, और कापी लोगों ने compliments दिये, food के, beverages के, जो मैंने खुद create किया थे, और अभी जो unique brew cafe model के सारे menus है, recipes है, product है, वो मैंने खुद design किया है, मेरी खुद की recipes है, खुद की product है, मतलब खुद की monopoly है, जिसका market में एक अलग reputation है, और अलग यही taste है, और लोगों को वो taste काफी पसंद आया है, अब हम unique brew के business model, financials और menu को देखते हैं, मैं आपको unique brew के business opportunity के बारे में बताने जा रहा हूँ, तो unique brew business model opportunity for fofo and foco model, unique brew सिर्फ cafe brand नहीं है, मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ आपको clear कर देता हूँ, कि unique brew cafe plus fast food plus restaurant है, मतलब unique brew cafe is not only cafe, not only restaurant, not only fast food, यह पुरा multi cuisine, मतलब अलग-अलग segment में हमने unique brew cafe को divide किया है, fast food format भी है, और multi cuisine से लेके lounge format भी हमारे पास है, तो किसी को mind में ऐसा doubt नहीं रहना चाहिए कि सिर्फ cafe है, क्योंकि आपको unique brew cafe the coffee bar आपको सुनने में ऐसा लगेगा कि only coffees है, बट ऐसा नहीं है, हमारे पास बहुत सारी food restaurant, restaurant, lounge की बहुत सारी varieties है, फूड में मैं आपको आगे-आगे जब जैसे हमारा webinar आगे बढ़ेगा, मैं आपको menu अगेरा दिखाऊंगा, तो Kofo और 4K model के बारे में हम unique brew काम नहीं करता है, restaurant model भी है unique brew के पास और दोनों combined model unique brew के पास है, आपको देने के लिए unique brew के पास दो category के menu है, pure wage format में भी menu है और pure non wage format में भी menu है, किसी client को अगर pure wage format में करना है, तो pure wage format में कर सकते हैं, किसी को अगर pure non wage format में करना है, तो वो non wage format में भी menu कर सकते हैं, वो client की choice है, हमारे franchise partner की choice है, तो menu में local product और locality के हिसाब से menu रहेगा, ठीक है, prices भी locality के हिसाब से रहेंगे, हम unique brew में हमारे valuable client के suggestion, को हमेशा एहमियत देते हैं हमेशा वेलकम करते हैं उनके suggestions को और client के साथ franchise partner के साथ mutual understanding के साथ हम menu finalize करते है menu planning करते हैं ताकि client को ऐसा ना लगे कि कोई एक menu जो company का बनाया हुआ है और company ने दे दिया है और उसको run करना है 5-7 साल तक नहीं ऐसा नहीं है menu में आपको choice मिलेगा आपके suggestions भी हम लोग ज्यान में रखेंगे और आपके suggestions को welcome करके और menu में हमारे partner changes कर सकते हैं उनके suggestions के हिसाब से हम menu में modification कर सकते हैं unique brew cafe एक ऐसा brand है जिसको अपने business model और concept पे पूरा भरोसा है कि market के हिसाब से और locality के हिसाब से unique brew की franchise network unique brew की team और unique brew के business model और हमारी जो system और process है वो एक profitable business हमारे franchise client को जरूर देगी हम हमारे franchise partner को एक ऐसे business model देंगे जो hundred percent profitable रहेगा जो आपको एक अच्छा profit देगा unique brew का franchise model उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो हमारे business model है unique brew के जो business model है वो market में लोगों को काफी पसंद आने वाला model है तो आपको उस चीज के लिए थोड़ा सा भी फिकर करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि menu जो है वो बहुत अच्छे से design क्या हुआ है market को समझ के market की size को market की requirement को समझ के बाद हमने menu को develop किया है और हमारा जो concept है जैसे की unique brew का जो concept है की comforting unique charming freshly made put together with aromatic coffees and beverages fresh and local food at every unique brew cafe to create a new concept that will renew the whole idea that people and the industry market food and enjoying coffee हमारे सारे store है unique brew के उसमें एक आपको अलग atmosphere मिलेगा comforting unique zone मिलेगा charming freshly made food मिलेगा फिर आपको एक customer satisfy मिलेगा customer को एक अच्छा ambience मिलेगा outlet में हमने उस तरह से create किया है जो youngsters को भी काफी पसंद आए pocket friendly हो और youngsters से लेके middle edge से लेके जो old age है families है उनके लिए भी menu से लेके store के design वगेरा अच्छे से हमने बनाए ताकि सब group के लोगों को corporate crowd को ये पसंद आए restaurant model और cafe model combine करके एक नया idea निकाला है उसके बाद हमारा जो concept है वो बहुत ही innovative और appealing है जो इंडिया में एक अलग taste अलग पहचान देने की हमने पूरी कोशिश की है जिसमें आपको international food product से लेके Indian food production से लेके सारे menu line आपको मिलेंगे अलग-अलग business model के हिसाब से हमारी philosophy बहुत ही simple है हम like unique brew मतलब simple atmosphere coffee food service यह main हमारा funda है लोगों को पसंद आए लोगों को हमारे client satisfy हो यह हमारी main aim है unique brew की तो यह हमने आपको concept के बारे में समझाए unique brew के बारे में उसके जो benefits of becoming unique brew franchise की unique brew franchise के benefits क्या है तो यहां पर यह सारे benefits हमने screen पर आप देख सकते है unique brew के franchise benefits की unique brew का जो business model है वो बहुत ही strong और profit business model है unique brew के सारे business model बहुत ही strong है effective है जो आपको बहतरीन product menu support और profit देंगे जिसकी कार्यक्षमता market में एक अच्छा reputation build up करेगी और जो हमारी menu की जो effectiveness है जो टेस्ट है वो लोगों को काफी पसंद आएगा इसकी हम पूरी आपको assurity देते हैं unique brew एक ऐसा brand है जो आपको आज के Indian market में जो existing brand है जो product है menu है और लोगों ने अभी तक एक नया concept देखा नहीं है unique brew आपको ऐसा concept provide करेगी नए product का अनुभव अभी जो brand और existing product से different product range और menu आपको unique brew देगा unique के पास customers को पसंद आने वाला strong और wide business format है high quality और attractive product line है a solid operations model and secure position देने वाला एक अलग ही concept create किया unique brew ने highly tuned and tried tested system जो business speculations में आपको कोई मौका नहीं देगा शिकायत करने का हमारे franchise partner को a culture of shared success and respect unique brew के पास reputed और experience management की team है जो आपके आपको हर तरह से support करेगी आपको एक अलगी business model मिलेगा जिसमें हमारे जो partners है हमारे जो operational team है आपको post operation support भी देगी जैसे कि main क्या होता है कोई भी brand क्या आप प्रेंचाइजी लेते हो तो main होता है कि आपको support मिले from the day one to आपका जब agreement खतम होता है agreement renew करने का time आता है तब तो आपको जो support मिलना चाहिए तो support सबसे main है और unique brew की team आपको हर तरह से हर format में हर चीज में support करेगी including sales marketing से लेकर staff से लेकर सारी चीजी तो यह सारी unique group की आपको franchise के benefits हमने दिखाए उसके बाद franchise support में आपको क्या-क्या देगी unique group franchise support में आपको marketing support मिलेगा advisory and implementation ongoing operational support मिलेगा effective advertising support promotion and publicity support staff hire करती है company staff hire करती है company recruitment करेगी staff को, chef को आपके लिए उनको on-site, off-site training provide की जाएगी company के standard के हिसाब से हमारी franchise expert team उनको training देगी उसके बाद complete support में क्या-क्या रहेगा company की और से आपको site selection, layout plan, design, interior design, civil work जो कि extra रहेगा, civil work अगर कुछ है तो वो extra रहेगा, उसके बाद interior management, vendor management, menu planning, menu finalizing, social media marketing, advertising, grand launch, post operation support from headquarter, यह सारे franchise support company आपको देगी, Uniquebrew की team आपको देगी, उसके बाद Uniquebrew के franchise benefits क्या रहेंगे, तो आपको एक superb return on investment का model है, हमारे पास जो हमारे सारे business model आपको superb return on investment देगे, आपको complete assistance in franchise development and design, starting से लेके end तक आपको franchise develop करने के लिए, design के लिए, sales को बढ़ाने के लिए, Uniquebrew की team आपको हर करा से support करेगी, उसके बाद आपको franchise can get to know about the food and beverage operation procedure, आपको franchisee के जो भी food and beverage operations है, procedures है, वो आपको समझाई जाएगी, आपको पुरा एक training manual will provide किया जाएगा, जो जिससे आप खुद सारी चीजे learn कर सकते हो, operate कर सकते हो, कैसे उसको आगे बढ़ाना है, चलाना है, maintain करना है, standard SOP कैसे maintain करना है, यह सारी चीजों आपको company सिखाएगी, provide करेगी, training देगी, उसके बाद the scope for the scope for growth is unlimited as the company is also open for various suggestions towards mutual and productive growth, where even the franchise partner है वसे, कि यहाँ पे एक ऐसा growth unlimited है company के पास आपके लिए, यहाँ पे आप various suggestions देने के लिए आप open हो, company आपको मौका देती है, हर चीज को, हर चीज में ध्यान में रखती है कि आपके suggestions हम लोग ले, आपके suggestions के ध्यान में रखते हुए, हम पुरा design format तयार करे, menu में वैसा ही रखे, और your talent and dedication along with our speciality design franchise system and highly evolved management and operational expertise create the most rewarding and dynamic recipes towards success and triump in business, एक आपको ऐसा success देगी Unique Brew की team, क्योई आपको एक अच्छा proactive growth मिलेगा, आपको अच्छा support मिलेगा, management, operational support मिलेगा, आपको एक business में अच्छा success देने की Unique Brew की team आपको assurity देती है, so don't wait and grab this opportunity to foray into the most rewarding and wholesome category of business, एक काफी अच्छा profitable format business में हमने निकाला है हमारा brand की जो format है, जो design है, जो concept है, वो काफी अच्छा है, तो आप इस opportunity को grab कर सकते हो, it's a reception proof, it's a fun, it's enjoyable, everyday is a learning experience, आपको हरोज कुछ ना कुछ नया सिखने को मिलेगा, life becomes happening and above all, you are the star in this endeavor, उसके बाद brand की जो USP है, वो यह है कि guaranteed return on investment आपको brand देगी, 100% revenue model है, यूनिक ब्रू के सारे model, सारे model में excellent margin है, क्या margin है वो मैं आपको बाद में financial समझाता हूँ, 24 x 7 brand support आपको यूनिक ब्रू की team provide करेगी, उसके बाद आपके mind में, सबके mind में ये रहता है कि, हम लोग यूनिक ब्रू की franchise क्यों ले, क्या difference है दुसरे brand में और हमारे unique ब्रू के बारे, unique ब्रू और दुसरे brand के क्या difference है, तो मैं आपको बता दू कि unique brew cafe और दुसरे franchise में ये difference है, सब other brands, सारे other brands है, वो supply chain में material वो जो supply करते हैं material उसमें margin रखते हैं company का we are not taking any margin here complete transparency के साथ Unique Brook की team आपके साथ काम करेगी हमारे जो SOP और standard है protocols है वो market में सबसे अलग और effective है और Unique Brook की professional team एक आपको support करेगी market में आपके लिए आपके लिए unit के लिए क्या better strategy रहेगी वो Unique Brook की team आपको support करेगी हम लोग जैसे कि Unique Brook एक ऐसी team आपको देगी कि आपको सारे implementation जो करने हैं आपको जो सारे protocols maintain करने हैं वो सारी चीज़ा आपको समझाए जाएगी सिखाए जाएगी उसके बाद Unique Brook के पे एक अलग brand है हम लोग यहाँ पे deal close करने के लिए नहीं है हम लोग यहाँ पे आपको एक unique business opportunity provide करने के लिए यहाँ पे है lifetime profitable business opportunity आपको देने के लिए है unique brew की team एक even after corona crisis even after corona crisis हमारी business policies और tactics market की requirement के हिसाब से business policy और tactics market के requirement के हिसाब से constant improvement करती रहेगी unique brew के betterment के लिए अच्छा profit देने के लिए post covid मतलब post covid के बाद unique brew is only the brand जिसका approach बहुत ही dynamic रहेगा और हर unit franchise के लिए हम लोग एक अलग sops एक अलग standard develop करते हैं जैसा market रहेगा वैसा ही unique brew कैसे का आपको model मिलेगा unique brew brand हमारे valuable client के unit को हमारे unit को perform करते हुए देखना चाती है और proper guidelines के according काम करना चाती है other brands की तरह हम लोग greedy नहीं है royalty के लिए पिर छोटे-छोटे margin रखने के लिए we are not greedy for that because हम लोग कहीं पर भी कोई margin नहीं रखते हैं हमारी policy नहीं है margin रखना हमारी business policy नहीं है client को कुछ भी बोलना कुछ और करना कुछ हमारी policy नहीं है unique brew cafe model सिर्फ franchise brand में नहीं है मतलब लेकिन ये business करने के तरीके में अपने आप एक revolution brand है जो आपको market में कहीं नहीं दिखने वाला कहीं नहीं आपको मतलब आप ऐसा brand मिलेगा नहीं आपको unique brew cafe जैसा क्योंकि हमारी business policy काफी different है product सारे अलग है product सारे fresh है और आपको company supply के पे depend नहीं रहना है company supply पे depend रहे के आपको company को extra pay कुछ नहीं करना है अगर मैं हम लोग आपको एक assurity दे सकते हैं कि अगर आप unique brew cafe के franchise partner बनते हैं तो हम लोग एक चीज के लिए assure हैं कि आप लोग ये industry unique brew की franchise देने के बाद ये hotel industry hospitality industry कभी नहीं छोड़ेंगे उसका reason ये है कि आप unique brew की franchise लेने के बाद satisfy रहेंगे और खुश रहेंगे तो इतनी assurity हम लोग unique brew की team आपको दे सकती है उसके बाद हम लोग Indian market पे थोड़ा study करते हैं कि Indian market size जो है वो यहां पे दिया हुआ है screen पे कि market की जो size है 46 billion 28 1% average consumer range है 75% average gross margin है INR 1500% avenue user है उसके बाद 18% revenue increase होता है per year तो यह एक market segmentation create किया है unique brew की team ने कि 21% local residents होते हैं 86% tourist 29% students 7% traveler 7% local businessmen होते हैं तो इस तरह से market को पुरा divide किया है segmentation किया है और Indian food industry के बारे में यहां पे दिया हुआ है कि Indian food industry दो लाख पचास अजार क्रोर के average rate से grow हो रही है 25-30% पर एनम ग्रो हो रही है Indian food chain market अगर हम लोग बात करते हैं तो टाय टू सीटीज और टाय त्री सीटीज में इंडिया की business अच्छे चल रहे हैं क्योंकि वहाँ पर rent कम होता है staffing जल्दी मिल जाती है यह सारी कीज़े बहुत ही इंपोर्टन है टाय टू टाय ट्री मास्केट के लिए इटिंग आउट इंडिस्ट्री सेट टू डबल बाई 2025 कि जो बाहर खाने वाले लोग है वो दो हजार पच्चीज तक डबल साइज में रहेंगे तो एक रिसेशन प्रूफ इंडेस्ट्री है होस्पिटालिटे इंडेस्ट्री कभी मतलब आपको ऐसा कोई मौका नहीं देगी कि आपको प्रॉफिट ना मिले होस्पिटालिटे इंडेस्ट्री काफी ग्रोथ कर रही है all over the world अगर आप होटेल बिजनिस के बारे में स्टडी करोगे तो आपको पता चलेगा कि होस्पिटालिटे इंडेस्ट्री होटल बिजनिस काफी अच्छे अभी पोस्ट कोईट की बात करो तो अभी बहुत सारी जगापे अभी भी बंद है बट अभी तक के जो फिगर से और आगे के जो फिगर से उसको ध्यान में रख करते हो एक अच्छा बिजनेस आपको हॉस्पिटालिटे इंडेस्टी लेगी हमारे जो युनिक बुरू की जो की स्ट्रेंट है प्रोड़क क्या है क्या की स्ट्रेंट है तो गॉर्मेंट्स ऑफ कॉफी है बिलक ड्रिंक्स है बेवरिजी से डिलीश फ्रेश एंड लोकल फ होती है जो मेन्यूज होता है वो सारा कंबाइन करके इंडिया में हमने एक अच्छा अलग एक आपको देने की पूरी ट्राइगी है फ्रेश्डो कंसिप पिजा रहेगा उसके बाद वी मेक फ्रेश ब्राउनी वी बेक अवर ओन ब्रेट्स वी मेक अवर ओन सोसी यह हमारी अब बच्छी मोनोपोली है बिजनेस स्ट्रेंग क्या रहेगी यूनिक भुय कैपे की तो आपको रॉयल्टी प्री मॉडल है यूनिक भु का आपको कोई रॉयल्टी पे नहीं करनी है तर्म दे डे वनंटू तो तिल रे अगर्यमेंट आपको एंड होने तक आपको रॉयल अलग menu मिलेगा, seasonal menu मिलेगा, innovations, research होते रहते हैं, product में, menus में, तो वो सारी facilities आपको provide करेगी company, refundable security deposit है, तो royalty free model और refundable security deposit, ये दो बहुत ही अच्छे हमारे strength है, business strength है, unique brew का जो vision है, कि हमें development stage में रहना है, और highly competitive market में sustain करके, एक lucrative profitable business हमारे client को देना है, और maximize experience और comfort सारे store में provide करना है, हमारा जो mission है, unique brew का, इंडिया के leading food franchise chain में, constantly better product, service देके हमारे customers को satisfy करना है, ये हमारा main mission है, हमारे franchise partner को एक profit table business opportunity देना है, हमारे जो values है, company के values, की setting standards for a professionally sound franchise network, continuous improvement in the processes and operations to maintain standards, सारे standards को maintain करने के लिए continuous improvement करते रहना है, continuous process और operations को properly improve करके, उसको effective बनाना है, market में अलग strategy develop करना है, food और menu में, beverages में, continuous improvement रखके, अलग taste देना है, customers को पसंद आने वाले taste देनी है, उसके बाद हमारी brand strength में अगर हम लोग बात जाते हैं, unique brew franchise system में, तो governments of coffees है, beverages है, deserts है, fresh and local food है, हमारे पास more than 30 different varieties की coffees है, different flavors है, brew strength है, specialized coffee inventories create की है, source और required sizes के हिसाप से, chain-based model में ज़्यादा है, largest variety है, हमारे पास food और deserts में, beverages में, carefully curated and price mixology based drinks है, correct pricing with reliable partners, हमने हमारे vendors के साथ correct pricing और set करके आपको देते हैं, steady and reliable systems है, highly predictable and high margin से साहे प्रोड़क्ट है, fresh and local food में highest variety and food product, locally sourced testing system for maintaining recipe and taste without depending on staff, आपको complete hand holding and support from headquarter for designing a new product and recipes मिलता रहेगा, feedback based customization options है, जिसमें आपको customers के हम reviews लेते हैं, customers के feedback लेते हैं और उनके हिसाब से recipes को modify करते हैं, prepare करते हैं, franchise opportunity for unique brew cafe, आपको unique brew cafe की franchise opportunity में क्या-क्या मिलेगा, India's most unique restaurant cafe brand है, unique concept of fast food, restaurant cafe business, clubbed into the amazing business opportunity, high margin product है, constant product support by professional consenting team है, 100% royalty free model आपको मिलेगा, territory protection है, area franchise right, zone rights to multiply earnings, investment जो start होता है unique brew का, वो 12x onwards है, excellent ROI options आपको मिलेंगे, easy administration है, manageable via cell phone from anywhere, Pan India में कहीं से भी हम लोग manage कर सकते हैं, किसी भी cities में manage कर सकते हैं, local source, no hassle of depending on company supplies and increased food cost, चैसे में आपको पहले समझाया है, कि सारी, most ही सारी चीज़े हम outlet के अंदर, store के अंदर, restaurant के अंदर prepare करते हैं, हमारे जो chef रहेंगे, cook रहेंगे, उनको उस तरह की training दी जाती है, जो fresh और local food prepare करें, ताक्पी आपको market पे depend ना रहना पड़े, कंपनी के supplies पे depend रहेंगे, आपके food cost को increase ना करना रहेगा, future-ready unique brew cafe model is the only model that has all post-covid guidelines for operations, like हम आपको unique brew cafe model ऐसा है कि post-covid के बाद, covid-19 की guidelines properly follow करेंगे, हम लोग जैसे कि FASAI standard, WHO standard inbuilt है, with SOP, stand-up operation and procedure, आपको सारी चीज़े provide करेंगे, क्या-क्या हमें ध्यान रखना है, kitchen को कैसे hygiene and sensation maintain रखना है, restaurant को कैसे proper hygiene standard में, client को कैसे हमें serve करना है, ये सारी SOPs unique brew के पास है, master franchisee from pan-India हम लोग invite करते हैं, unique brew cafe के लिए master franchisee की opportunity open है, with guaranteed return on investment है, master franchisee, cluster franchisee option, territorial rights है, career developer rights है, उसके बाद minimum guaranteed return on investment की company आपको assurity देती है, master franchisee के लिए, यहाँ पर मेरा introduction दिया हुआ है, managing director and founder, unique brew cafe, unique brew hospitality, private limited, यहाँ पर मेरा जो main role है, जैसे मैंने समझाए कि में operations तो देखता ही हूँ, उसके उपर मेरा जो main role है, मैं I am the head of the research and development division at unique group franchise system, मेरा जो काम है, product को evaluate करना, product को create करना, recipes को develop करना, market में, client को satisfy करना, हमारी services को लेके, और product और menu को लेके, that is my responsibility, so I always look after the innovation, उसके बाद, fund chart कि आपकी यहाँ पर basic, समझाया होगा कि आपको, क्या-क्या fix startup expenses क्या-क्या रहेंगे आपको, तो आपको initial lease payment देना होगा, आपका जो deposit रहता है, advance rent रहता है, उसके बाद आपका miscellaneous cost होता है, social media marketing, working capital चाहिए आपको, marketing के लिए चाहिए, उसके बाद आपको civil work के लिए, interior के लिए, उसके बाद machinery, equipment, cutlery, crockery, menu, uniform, यह सारे payments होते हैं, retail business insurance, coffee supplies inventory, यह सारे fix startup expenses यहाँ पे दिये होए, यहाँ पे एक basic समझाया हुआ है, कि कैसे-कैसे procedure है, आगे बढ़ने की, तो सबसे पहले आपको letter of business inquiry sign up करना है, उसके बाद letter of intent sign करके, token amount देखे, property, DSLR report develop करना है, layout plans, interior plans, उसके बाद staff hiring, machinery, kitchen equipment ordering, SOP, KRA, KPI operation, grand launch, उसके बाद daily 200 customer achieve करने का हमारा एक target रहता है, उसके लिए क्या-क्या policies हमें implement करनी है, वो company के सारे, company का सारे procedure है, standard of operation procedures है, उसके बाद, यह, this was the presentation, आप यहाँ पे company के email IDs वगएरा दिये होए, तो आप मुझे contact कर सकते हैं, यहाँ पे मेरा mobile number भी दिया हुआ है, उसके बाद, आप देख सकते हैं, नीचे photos में हमारे जो product है, menus है, हम कैसे उसको presentation देते हैं, हम उसको कैसे prepare करते हैं, उसके बारे में समझाने जा रहा हूँ, विनिग बूक F.A. के पास चार business model है, starting from the cloud kitchen model, तो you can see on the screen, यहाँ पे पूरे financials आपको detail में समझाए हुए, ताकि आपको अच्छे से पता चले, कि आपको starting से लेके, क्या-क्या expenses आने वाले हैं, तो यहाँ पे उनिग बूक F.A. के जो expenses है, वो cloud kitchen model के लिए हैं, आप screen पे देख सकते हैं, कि basic आपका setup cost है, जो required space 200 से लेके 350 square feet में आपका, machinery equipment, interior civil, other assets, pre-operative expenses, franchise fees, GST को मिला के, आपका cloud kitchen model का आपका total budget रहेगा, तड़े 11,00,00 से लेके 12,00,00, अभी हमने एक unique brew में scheme है, अभी एक scheme चल रहा है, एक offer चल रहा है, कि unique brew आपको ये जो 11,00,00 का cafe model है, cloud kitchen model है, वो सिर्फ 9,00,00 रुपीज में देगा, only in 9,00,00 रुपीज, यहाँ पे area हमने काफी बड़ा count किया है, बट हम लोग maximum 200 square feet में cloud kitchen model कर सकते हैं, cloud kitchen model में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो express fundamentals क्या है, key fundamental, express counter रहेगा, take away format रहेगा, delivery format रहेगा, standard high footfall locations पे रहेंगे, crowded space पे ज़्यादा prefer करते हैं, fast moving model है, delivery and aggregator friendly है, jometos, wiggi से, और दुसरे जो delivery options है, उससे tie-up करके देती है, company, menu category में आपको क्या-क्या मिलेगा, तो cloud kitchen menu में आपको hot coffees, tea, cold coffees, ice teas, shipping drinks, sandwiches, pizzas, burgers, salads, pastas, different kind of maggies, french fries, garlic bread, etc. ये सारी चीज़े आपको menu में में आपको, delivery friendly रहेगा, concept क्या रहेगा, cloud kitchen का, only production staff and cleaning crew, low rent रहेगा, low expenses model रहेगा, उसके बाद हम cloud kitchen model की profit and loss, assumption का समझते हैं, महिने का आपका जो खर्चा रहेगा, क्या क्या आपका महिने का sale, खर्चा, उसके बाद आपका क्या बचेगा, पैसा, कितना आपको net income रहेगा, ये सारा यहाँ पे screen पे दिया हुआ है, area requirement 200 से 300 square feet area में, हम लोग F&B sale per month, unique brew कैसे target करता है, cloud kitchen model के लिए 4.5 लाट, उसमें से आपको cost of F&B sale per month, आपको 1,80,000 है, gross profit पर month आपको मिल रहा है, 2,17,000, उसमें से आपके क्या-क्या expenses रहेगी, यहाँ पे detail में दिया हुआ है, electricity, gas, water, rental, staff meal, welfare, miscellaneous, marketing, उसके बाद salary, telephone, total indirect expense आपका 1,81,000 जैसा रहेगा, cloud kitchen model के में 4.5 लाट के sale पे, और net income पर month आपको मिलेगा, 89,000, annualized income आपका count करेंगे, तो साड़े 10,000,000 के करीब रहेगा, आपने जो investment किया है, cloud kitchen model के लिए, वो 10,000,000, अभी लोग हम लेग 10,000,000 की count कर रहे हैं, जैसे मैंने 9,000,000,000 बोला तो 9,000,000,000 कर रहे हैं, तो आपको total investment 9,000,000,000 आपका रहे हैं, और आपको return on investment कितना मिल रहा है, 94% आपका return on investment in cloud kitchen model है, payback period आपका cloud kitchen model में, एक साल और एक महीना, दो महीना जैसा है, तो यह हमारा cloud kitchen model था, उसके बाद हम लोग fresh food cafe है, जो second model है, यूनिग्रू cafe का, पास food cafe, इसका area requirement रहेगा, 400 से साड़े 500 square feet, machinery equipment, civil, interior, other assets, pre-operative expenses, franchise fees, GST को मिला कि, आपका पास food cafe के लिए आपका जो B model है, उसका investment रहेगा, 20 से लेके 21 lakhs ते, अगर कोई client का budget इसमें कम है, तो हम इससे कम budget में भी यह model कर सकते हैं, area हमें थोड़ा छोटा लेना पड़ेगा, but that is possible, आपको fast food cafe model में, key fundamentals में क्या मिलेगा, तो यह पुरा sit-down type का model रहेगा, self-service model रहेगा, take-away and delivery format रहेगे, medium to high footfall locations पे, यह model ज़्यादा अच्छा रहेगा, shopping spaces पे, fast moving model रहेगा, delivery and aggregator friendly model है, जोमेटो स्विगी और दूसरे अधर delivery के साथ, हम लोग type करके company आपको देगी, chill zone for youngsters है, youngsters के लिए यह model काफी अच्छा है, pocket friendly रहेगा, college crowd और retail spaces के लिए भी काफी अच्छा है, menu में आपको क्या मिलेगा, hot coffees, tea, cold coffees, ice teas, sipping drinks, sandwiches, pizzas, fresh dough, burgers, salads, pastas, wraps, wraps, noodles, और थोड़ा Chinese भी रहेगा इस model में, Chinese की कुछ items रहेंगी, Chinese menu, तो delivery friendly model है, उसके बाद concept क्या है, fast food cafe model का, production staff and housekeeping crew, sit down model है, with basic sitting, party friendly है, pocket friendly है, यह जो model रहेगा, और जो cloud kitchen model रहेगा, वो pocket friendly रहेगा, client को ज़्यादा मतलब pocket पे भारी नहीं पड़ेगा, prices कम रहेंगे, और आपको profit भी अच्छा देगा, उसके बाद हम profit and loss assumptions समझते हैं, fast food cafe model का, unique brew cafe का, area requirement हम मैंने जैसे बता है, 400 से 500 square fit area requirement में हम लोग target करते हैं, monthly sale 7 lakh रुपे, उसमें आपको cost of F&B sale per month रहोगा, 2,80,000 उसमें आपको gross profit per month मिलेगा, 4,20,000 इंडिरेक expenses आपके सारे निकालने के बाद, आपका जो net income per month है, 1,73,000 आपका annualize, आपका पूरे साल का income जो है, वो fast food cafe का करीबन 19 से 20 lakhs तक रहेगा, total investment आपने जो किया है, 20 से 21 lakh, आपका return on investment मिल रहा है यहाँ पे 99%, और payback जो है, वो पूरे एक साल में आपका payback मिल जाएगा, fast food cafe model के लिए, उसके बाद हम लोग जो unique brew का third model है, C model, Italian cafe model, unique brew Italian cafe model, उसमें आपको area requirement 800 से 1200 area maximum यहाँ पे area count किया है, इससे कम area में भी हम लोग कर सकते हैं, अगर किसी का पास छोटा area है, तो उसमें कर सकते हैं, आपका खर्चा भी interim में कम हो जाएगा, उसमें आपको machinery, equipment, civil improvement, interior, pre-operative expenses, franchise की GST को मिला के आपका, approx मतलब जो होगा, वो 25 से 32 lakhs के बीच में रहेगा आपका investment, की fundamentals क्या रहेंगे यह model के, sit-down model है, full service model है, with ambience and wipes, corporate crowd, ज्यादा attract करता है यह model, ambience रहेगा, एक अच्छा theme रहेगा, restaurant के अंदर, cafe के अंदर, इसमें menu category में आपको क्या-क्या मिलेगा, C model में, italian cafe model में, menu category में आपको मिलेगा hot coffee, regular and speciality, tea regular and speciality, cold coffee, ice teas, mixology based drinks, live bar with mocktail, sandwiches regular and gourmet, pizzas, fresh dough, burgers, regular and gourmet, salads and pastas, with Italian and Indian continental options, Mexican fried special, concept में fully sit-down model है, उसमें आपको service और dinner way के साथ, experience driven model with light performances, events to bring social crowd, DJ performances, stand-up act, other events to bring crowd on regular basis, आपको यह model अच्छा रहेगा, यह सारी चीजों के लिए, उसके बाद profit and loss assumptions है, unique brew cafe, Italian cafe model का, 800 से 1200 square feet में हम लोग target करते हैं, 9.5 लग का sell unique brew cafe, उसमें आपको cost of F&B sale पर मन्त रहेगा, 3,80,000, gross profit पर मन्त आपको मिल रहा है, 5,17,000, उसके बाद electricity, सारा खर्चान निकालने के बाद, salary से लेके marketing, हम 3,21,500, आपका indirect expenses रहेगा, net income पर मन्त आपका 2,48,000, annualized income आपका रहेगा 29,00, approximately, आपने जो total investment किया है, 32,00, से लेके 35,00, return on investment हमको 92% मिलेगा, payback आपका 1.1 year है, तो ये आपको return in cafe model का पुरा profit and loss assumption statement है, उसके बाद जो last model है, यूनिक ब्रू का रेश्ट्रो लाउंज model, इसमें हम with bar और without bar भी कर सकते हैं, with liquor, without liquor ये model possible है, with liquor इसकी franchise fees जो रहेगी 12,00,000 है, और without liquor 10,00,000 है, यहाँ पर पुरा आपका investment दिया हुए, 1500-2000 square feet है, 1000 square feet भी होगा तो चलेगा, उसमें आपका सारा interior, pre-operative expenses, franchise की GST, आपका total investment 55 से लेकि 60 lakhs के बीच में रहेगा, यह काफी बड़ा model रहेगा, उसमें आपको sit-down, full service model है, relaxing space, aimed at youngster, corporate crowd with ambience and wipes मिलेगा, menu category में क्या होगा, sports power में, lounge model में, live coffees रहेगी, regular and speciality, live bar रहेगा, tea regular and speciality, cold coffees with sex, ice cheese, mixology based drinks, live bar with mocktail, sandwiches, regular and government, live pizzas, fresh dough burgers, regular and government, salad bars, pastas with italian and continental options, international cuisine menu रहेंगे, इसमें बहुत सारे menu के options है, मैं आपको सारे model के menu बाद में, यह financials के बाद दिखा रहा हूँ, तो special menu रहेगा, concept क्या रहेगा, lounge model का, full sit-down lounge with service and dinner, premium experience driven model है, with live events, sports screenings, special events like DJ evening, karaoke nights to bring premium crowd, other events and food festival, etc. on regular basis, collaboration हम लोग करते हैं, social media और influencer exclusive model है, इसका financials जो रहेगा, unique brew cafe का, जो lounge model का, area requirement, हमने जैसे बता है, 1500 से 2000 profit, 18,00,000 का sale target करती है, unique brew lounge model के लिए, आपका cost of F&B पर sale month है, 7,20,000, gross profit पर month है, 10,80,000, सारे खर्चे निकालने के बाद, आपका जो total indirect expenses है, 6,20,000, net income पर month आपका रहेगा, 4,00, 4,00, 54,53,000 करीब, उसके बाद आपका annual income है, 54,42,000 approximately, उसमें total investment आपने जो किया है, वो 57,00, return on investment आपको इस model में मिलेगा, 95%, payback है 1.1 year में, तो यह से सारे Unique Brew के 4 business model, तो उसके बाद मैं आपको Unique Brew के सारे menus दिखा रहा हूँ, अभी, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे Unique Brew के fast food का menu, तो you can see on the screen Unique Brew Cafe का fast food का menu है, उसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, tea coffees में आपको मिलेगा, I am scrolling down the menu, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे की Unique Brew का cafe, जो fast food cafe का menu है, जो cloud kitchen menu मैंने आपको financials में अलड़ी समझा दिया है, यह fast food cafe का menu है, तो उसमें आपको tea, cold coffee, starter, डॉल्स दिलेटो, on the rock, hot and cold coffees, pizza से, हमारे पास burgers है, fried and grilled burgers की वेराइटी है, source of sandwich ही है, sandwiches है, wage and non-wage दोनों options अवाइलेबल है, pastas है, Indian और continental sizzlers है, wraps है, noodles है, cold sensations है, fruit prepes है, mohitos है, sluts है, mocktails है, उसके बाद इसमें sundays है, desserts है, brownies है, उसके बाद आपको इसमें, हमने combos भी रखे हैं, menu में पुरे बहुत सारे combos हैं, जो आपको, जैसे कि students के लिए combo है, जैसे कि meal for one, meal for two, burger combo, sandwich combo, यह सारे है, उसके बाद जो third model है, C model, Italian cafe model, उसका menu आप screen पे देख सकते हैं, Italian cafe model, same wage non-wage format में आप कर सकते हैं, सब Italian coffees है, classic coffees है, starter है, garlic bread से लेके, wage non-wage fusion fries, smiley आपको chicken wings, nuggets, wrist finger, on the rocks, soups and chips, इसमें आपको soups है, salads है, wage non-wage options है, nachos है, tacos है, इसमें, उसके बाद pizza's है, burgers, sandwiches, pastas है, आपको बहुत सारे sandwich में varieties है, उसके बाद sizzler है, wraps है, noodles है, बहुत सारे mocktail और fruit prepे, mohitos, sundays की variety है, deserts है, add-ons है, meal combos है, बहुत सारे combos create किये हैं, उसके बाद इसमें, birthday party menu अलग रहेगा, kitty party menu आपको मिलेगा, उसके बाद हमारा जो last menu है, sports bar का, यह जो sports bar का menu रहेगा, वो किसी भी sports की theme पे, theme बेज रहेगा, जैसी cricket की theme, या India में cricket ज़्यादा popular है, तो हमने cricket की theme पे design किया है, आप sports की, football की team पे भी रख सकते हैं, उसमें आपको menus में बहुत सारी variety, पुरा international cuisines रहेगा menu में, आपको, आप देख सकते हैं, पुरे sports की theme पे menu है, इसमें coffees में आपको, classic American club, Italian cold, iced tea, on the rock, सारी hot and cold coffees, mocktails है, margaritas है, conventional है, cold sensation में, mohitos, beverage trees, fruit prepes, plus starters में आपको different starters में लेगे, यह global starters रहेंगे, उसके बाद आपको, Asian, pan-asian starter मिलेंगे, Indian starter मिलेंगे, यह starter है, salads में भी, आपको Indian starter, continental starter soups, उसके बाद breakfast menu भी रहेगा आपका, उसके बाद pizzas में, fresh dough से लेके, बहुत सारी variety है, Chinese है, आपके पास, काफी Chinese food है, combos है, Mexican है, आपके पास burger है, sandwiches, pastas, sizzlers, Indian menu भी है हमारे पास, मैं आपको अभी एक last menu जो दिखाने जा रहा हूँ, यह पुरा sports bar lounge का menu था, उसके बाद मैं आपको जो final menu दिखा रहा हूँ, जो अभी हमने बिल्ही में outlet open किया है, रोहनी sector 7 में, उसका यह menu है, तो you can see on the screen, यह menu में आपको बहुत सारी food में varieties मिलेगी, जैसे कि हम लोगोंने wage और non-wage combined menu है, wage भी कर सकते हैं, non-wage भी कर सकते हैं, coffee से लेके starter breakfast में आपको छोले बटूरे ओमलेट, आलू परठा, उसके बाद soups, salads, ठीक है, उसके बाद tandoori starters है, अचारी, पनी टिक्का है, मलाई पनी टिक्का है, उसके बाद स्वयाज चाप है, चाप के काफी starter है, तंदूरी टिकाज है, wage non-wage में options है, momos है, Chinese starter है, noodles है, rice है, Chinese rice है, मेगीस की varieties है, pizza, sandwich, grill sandwich, उसके बाद यहाँ पर आपको इंडियन मेन्यूज भी है, पास्ताज है, sizzlers है, wraps है, main course में आपको wage menu, non-wage menu, चाप मिलेगा gravy में भी, आपको wage biriyani, non-wage biriyani, chicken biriyani, सब options यहाँ पर available है, half full options है, cold sensation में आपको बहुत सारे fruit frappe, mojitos, slush, sundays में brownies है, waffles भी है यहाँ पर, ice creams है, cold drinks है, meals, combos है, यह पूरा menu है, Unique Brew Cafe का, तो I hope आपको यह पूरा presentation Unique Brew का पसंद आया होगा, तो अभी आपको कोई भी questions हो या doubt हो, आप share कर सकते हो, उससे पहले Unique Brew का जो अब भी एक offer चल रहा है Unique Brew में, वो मैं आपको बता देता हूँ, कि कोई भी client अगर Unique Brew की franchise भी लेना चाहते हैं, तो आपको अगर 25th September से पहले कोई LOI sign करके token amount deposit करता है, तो आपको 25% franchise fees पे discount मिलेगा, 25% off on franchise fees, और दुसरे भी बहुत तारे other benefits भी मिलेंगे, अगर आप 25th September से पहले finalize करते हों, तब, और FocoModel अगर कोई चक करना चाहता है, तो FocoModel has additional company management charges, उसके agreement भी अलग रहेंगे, और उसका common conditions सब अलग रहेंगे, that can be discussed, आपके email ID और phone number drop कर सकते हैं, सारी चीजे आपको समझाई जाएगी, so that's all from the presentation, I hope आपको यह presentation काफी पसंद आया होगा, आपको कोई भी doubt या queries हो, तो यहाँ पे screen पे numbers, email IDs दिये हुए, सकते हैं आपको यहाँ आपको आपको यहाँ आपको यहाँ होगाँ,